नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सबका। देख रहे हैं आप Jyotish Zara Hat Ke का खास एडिशन बृहस्पति का राशि परिवर्तन। बृहस्पति 20 नवंबर से मकर राशि में प्रवेश करके और आगामी 5 अप्रैल 2021 तक मकर में ही रहेंगे। तो नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, ठीक है, 20 से 5 तक, 15 5 20, मतलब ये हुआ कि 5 महीना 15 दिन के लमसम, 5 महीना 15 दिन मकर राशि के बृहस्पति हर राशि पर क्या असर डालेंगे, नीच राशि में आकर क्या असर डालेंगे, आइए इसकी एक बानगी देखते हैं मेष से लेकर के मीन राशि के लिए। मेष वालों के लिए बृहस्पति भाग्येश और द्वादशेश होकर के दसम में नीच के होंगे। काम को लेकर के हिलाएंगे एक बार, कामकाज में परेशानियों का कारण ये पैदा करेंगे। गलत निर्णयों के कारण आप मुसीबतों में फंस सकते हैं। आप पर किसी न किसी रूप में कुछ समस्या, मेजर इशू आ सकते हैं। राज्य पक्ष, पुलिस, कोर्ट कचहरी से जितना हो सके बचने का प्रयास करिएगा, आपको ही उल्टे फंसना पड़ सकता है। मेष वालों के लिए रिश्तेदारों के साथ रिश्तों को मधुर करने का प्रयास करें। माता के स्वास्थ्य की चिंता सता सकती है, कोई वृद्ध घर से परेशानी में आ सकता है, आयु संकट। वृषभ राशि, बृहस्पति का परिवर्तन। वृषभ के लिए बृहस्पति कोई बहुत खास रोल नहीं निभाते। रीजन, एक तो ये नवमेश हैं, माफ कीजिएगा अष्टमेश हैं, आठवें के स्वामी हैं और एकादश के भी स्वामी हैं वृषभ राशि के लिए। तो आठवां और ग्यारहवां दोनों भाव बहुत बुरा होता और बृहस्पति आपके राशि लग्न से के शत्रु हैं, शुक्र के शत्रु हैं, उपस्थित रहेंगे आपके बहुत मजबूत घर में, मतलब आपके लिए बहुत योग कारक घर में एक तरह से रहेंगे, भाग्य स्थान पर रहेंगे। तो सबसे बड़ा अटैक ये देंगे कि जो भी चीजें भाग्यतः आपको मिलने वाली थी उनमें एक अवरोध ये जरूर डालेंगे। जैसे 10 लोगों में से 2 का सिलेक्शन होना है तो आपका सिलेक्शन नहीं होगा, क्योंकि ये किस्मत से होना था।
कहीं इंटरव्यू देंगे आप तो मतलब कहीं ना कहीं अड़चन अवरोध पांच महीने आपके लगातार रहेंगे। बड़े निवेश से बचिए, बड़े रिस्क से बचिए, पार्टनरशिप से बचिए, उधार देने से बचिए, स्वास्थ्य से बचिए, हर जगह आपको बचना है। मिथुन राशि योग कारक होते हैं, योग कारक होते हैं, सप्तमेश और दसमेश होकर के रहेंगे कहाँ? नीच राशि में, अष्टम भाव में। लिहाजा स्वास्थ्य की चिंता, मिथुन राशि की महिलाओं के गर्भपात, एबॉर्शंस हो सकते हैं। चोट चपेट की संभावना, लीवर की प्रॉब्लम, रोगों पर धन की खर्च, गुप्त चिंता, धन का हड़पा जाना, ब्लैक मनी का फंसना होने वाला है अगर आपकी राशि मिथुन है। संपर्क कर लीजिएगा भैया दिव्य निष्पाप यज्ञ में, अगर आपकी राशि मिथुन है जरूर करिएगा। प्रेम प्रसंगों में छटपटाहट, किसी न किसी तरह की मानसिक अशांति हो सकती है। कर्क राशि सप्तम भाव में आएंगे, अस्थिरता की स्थिति पैदा करेंगे। दाम्पत्य जीवन, पार्टनरशिप, रुपया पैसा, वाहन से चोट चपेट, पेट की दिक्कत, आंखों की तकलीफ, बड़बोलापन, अहंकार, घमंड आदि देते ही हैं। खर्च की अधिकता भी परेशान करेगी। सिंह राशि, सिंह राशि के लिए बृहस्पति का यह नीच राशि में प्रवेश छठे भाव में है। आस्तीन के सांप बिलबिलाकर बाहर निकलेंगे, आपको चीट करने वाले बुरी तरह से आपको परेशान करेंगे। पैसा कहीं ना कहीं फंसेगा, कोई आपका अपना सगा संबंधी आपको गंभीर चोट देगा, धोखा देगा। पति पत्नी के बीच भटकाव और दूरी की संभावना शत प्रतिशत बढ़ रही है। कन्या राशि चतुर्थ और सप्तम के स्वामी होकर के पंचम भाव में रहेंगे। शिक्षा के प्रति अरुचि रहेगी, दिव्य ज्ञान होगा लेकिन वैराग्य आएगा, लेकिन कुछ धार्मिकता की वृद्धि होगी, धार्मिक यात्राएं होंगी। दादा दादी बनने का सुख मिलेगा। कन्या राशि लाभ के अवसर बनेंगे। तुला राशि बृहस्पति कंप्लीटली अयोग कारक होता है, अशुभ होता है। तुला राशि के लिए इससे बुरा कुछ हो ही नहीं सकता है। तृतीय और छठे का स्वामी है, बैठेगा ये आपके पंचम भाव में, माफ कीजिएगा चतुर्थ भाव में। माता के प्रति चिंतित करेगा। वाहन से चोट चपेट की संभावना बनेगी। पेट की समस्या होगी, धन का खर्च बढ़ेगा। पब्लिक के अंदर आपके बारे में एक गलत विचार जाएगा, एक बैड मैसेज जाएगा। कुछ गलतियां जो पहले किए थे वो बृहस्पति उजागर कर सकता है। विवेकहीनता आपके लिए परेशानी का कारण बन सकता है। सतर्क और सावधान रहने की आपको आवश्यकता है। ओवर कॉन्फिडेंस, अहंकार, बहुत बुद्धिमान है, एटीट्यूड प्लीज साइड कर दीजिएगा। अप्रैल तक रोना पड़ेगा। वृश्चिक राशि, द्वितीयेश पंचमेश होने का सौभाग्य लेकर के तृतीय भाव में रहेंगे। मेहनत से सब मिलेगा, जितने पेंडिंग काम थे सब बढ़ जाएंगे, भाग्य एकदम से चमकेगा। पंचमेश होकर के नवम स्थान पर उच्च दृष्टि से देख करके अद्भुत आनंद देंगे, चमत्कार दिखाई देगा, सब कुछ बहुत आसान हो जाएगा। जीवन में नई शुरुआत की उद्घोषणा होगी। वृश्चिक वालों के लिए हम सबसे अलग फल बता रहे हैं, रिजल्ट सामने आएगा। कमेंट बॉक्स में हम आपका वेट करेंगे। धनु राशि द्वितीय भाव में आ गए हैं, अपनी ही राशि के स्वामी होकर। अनावश्यक खर्च बढ़ेगा। परिवार में छोटे बच्चे के साथ कोई दुर्घटना हो सकती है, किसी तरह की किडनैपिंग, किसी तरह का स्वास्थ्य हानि, कुछ इस तरह की दिक्कत हो सकती है। आर्थिक मोर्चे पर मजबूत रहेंगे तो बेहतर रहेगा। पैसा अनावश्यक खर्च मत करिएगा। लेकिन अगर आपकी राशि धनु है या आपके बच्चे की राशि धनु है तो जरूर एक बार मिलने की कोशिश करिएगा, मैं आपका वेट करूंगा। मकर राशि, आपकी ही राशि में बृहस्पति आए हैं, द्वादश स्थान के स्वामी होकर तीसरे भाव के स्वामी होकर। तुला के बाद अगर किसी के लिए गुरु बहुत बुरे हैं तो मकर वालों के लिए। गलत निर्णयों के कारण कुछ मुश्किलें आपकी आने वाली हैं। कुछ हो सकता है कि आप ओवर कॉन्फिडेंस में कहीं अनावश्यक पैसा कहीं लगा दें। पेट की समस्या, आंख की और आंत की समस्या, स्टमक में आंत, जो छोटी आंत बड़ी आंत होती है, उसकी भी दिक्कत हो सकती है। महिलाएं ओवर कॉन्फिडेंस से बचें। शादी अभी थोड़ा सा टल जाइएगा, टाल दीजिएगा, अप्रैल के बाद तय करने की कोशिश करिएगा, क्योंकि बीच में रिश्ता टूट जाएगा। कुंभ राशि, द्वादशेश और माफ कीजिएगा एकादशेश, कुंभ राशि के लिए एकादशेश और द्वितीयेश है। बैठेंगे कहाँ? बारहवें घर में। तो कुंभ राशि के जो विदेशों में सेटल लोग हैं उनके लिए बहुत मुसीबत पैदा करेंगे।
कोई चीटर आपको चीट करने की फिराक में हो, कंफर्म चीट करेगा। आपका पैसा लगभग अकाउंट खाली हो जाएगा पाँच महीनों में अगर तैयार नहीं होते हैं। निवेश के लिए एक बार कुंडली दिखा लीजिएगा, हम बताएंगे दशा अंतर्दशा के आधार पर कहाँ निवेश किया जाए। पैसा आपके पास है, गलत जगह फंसिएगा मत। लोग आपकी इर्द गिर्द झुंड बना के टहल रहे हैं, उनसे बचने की कोशिश करिएगा। मीन राशि, आपकी अपनी ही राशि के स्वामी होकर गुरु एकादश भाव में बैठेंगे और दशमेश होकर के, लग्नेश होकर के बैठेंगे। पेट की समस्या, संतान के प्रति चिंता, संतान का आपके विरुद्ध आचरण, संतान का बम्पर भटकाव। अगर बालिग लड़की है, आपकी राशि मीन है और आपकी लड़की 18 साल की हो गई, 14, 15, 16 की बालिग हो रही है, वायलेंट होगी, भटक जाएगी। फोन चेक करिएगा गुप्त रूप से, लॉक ना लगाने दीजिएगा। आपकी राशि मीन है, बेटी बड़ी हो गई है, 4-5 महीने जबरदस्त फोन पकड़ के रखिए आप, बड़ी मुसीबत से आप बचा ले जाएंगी अगर आप महिला हैं। पुरुष हैं, पापा हैं आप, आपकी राशि मीन है, आपकी बेटी बड़ी हो गई है, आप फोन चेक करते रहिएगा, जासूसी करते रहिएगा। निर्माण के लिए, उसकी सुरक्षा के लिए आपकी नैतिक जिम्मेदारी है। आप ज़्यादा टोक टाक करेंगे तो वो वायलेंट होगी। बृहस्पति नीच के हैं, राशि के स्वामी नीच के हैं, गलत जवाब दे देगी, आप फील कर जाएंगे, आप परेशान हो जाएंगे। तो इन चीज़ों पर आपको गुप्त रूप से ऑब्जर्व करना है अपने बच्चों पर। मीन राशि वाले माता पिता के बारे में बता दें। स्वास्थ्य को लेकर के सजग रहिएगा और ज़्यादा बड़बोलापन नहीं दिखाना है, हम्बल रहना है, झुक के रहना है, बड़ों का आशीर्वाद लेना है। उपाय क्या करें, गुरु जब नीच के हैं तो उल्टे हाथ से एक चुटकी जल में हल्दी मिला दीजिएगा, एक चुटकी हल्दी बाल्टी भर पानी में मिला दीजिएगा और उल्टे हाथ से ही स्नान करिएगा 5 अप्रैल तक लगातार, 5 अप्रैल 2021 तक लगातार। नो नॉनवेज, नो पत्थर, दो ही शर्त, बाकी कुछ नहीं। तो कुछ एक राशियों को छोड़कर बाकी के लिए बृहस्पति नीच के होकर के विवेक शून्य बनाकर परेशान ही करेंगे। उपाय करिएगा और एक बार मिल लीजिएगा जिनको जिनको हमने मिलने के लिए कहा है। 19 से 25 दिसंबर आपका इंतजार करेंगे। दिव्य निष्पाप यज्ञ का हिस्सा बना रहे हैं, बस सोचिए मत, बुकिंग करा लीजिएगा। नमस्कार।